हम लोग air pressure hose apparatus देखेंगे, ठीक है। तो बेसिकली इसमें दो है, पहला है Smoke Helmet, दूसरा है Hose mask. तो ये फोटो जो ये Smoke Helmet का है ना, ये दो जो अल्युमिनियम फ्रेम से लगा हुआ ये दोनों आई पीस है, इसको देखने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। बाकी ये पूरा स्ट्रक्चर Smoke Helmet का है। अगला स्ट्रक्चर ये Hose mask का है, ठीक है। तो एक्चुअली ये मास्क टाइप का स्ट्रक्चर है जो हमारे फेस को पूरा कवर करता है, और ये जो पाइप लगा हुआ यही क्या है, होस है, ठीक है। तो इस पे हम लोग पहले Smoke Helmet देखते हैं, फिर Hose mask देखेंगे। तो एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं इसका फ़ोटो को। तो ये हमारा क्या है, Smoke Helmet है और ये Hose mask है, ठीक है। इसके डिटेल्स को अभी हम लोग देखते हैं। तो अभी टॉपिक का नाम है air pressure hose apparatus. इसका अर्थ है कि हम लोग हवा को प्रेशर के साथ एक पाइप के थ्रू भेजते हैं, किसको, जो वियरर इस एपरेटस को पहुंचा है, पहना है। इसमें दो टाइप का होता है, पहला Smoke Helmet है, दूसरा Hose mask है। तो both this apparatus require the wearer to depend upon other man for supply of fresh air. तो इसमें एक्चुअली होता क्या है कि जो वियरर है ये Smoke Helmet या Hose mask पहन के अंदर गया है, साथ में इससे एक 50 मीटर का पाइप जुड़ा होता है, और वो पाइप का जो दूसरा एंड होता है, पहला एंड वो हेलमेट के साथ लगा होता है, दूसरा एंड फ्रेश एयर बेस पे होता है, जहाँ पर एक दूसरा पर्सन रहता है, वो क्या करता है, एक bellow, B double L O W, bellow spelling होता है, वो क्या है कि एक फ़ैन टाइप का है, उसको हैंड रोटेटेड फ़ैन बोलते हैं, ठीक है, उसी को बेलो बोलते हैं। तो उस फ़ैन को रोटेट करने से क्या होता है कि फ्रेश एयर से, मतलब फ्रेश एयर बेस से फ्रेश एयर उस पाइप के थ्रू वियरर को आ रहा है। और वियरर कहाँ गया है, तो वियरर ऐसे एटमॉस्फेयर में गया है जहाँ पर फ्रेश एयर नहीं है, तो उसको ऑक्सीजन कहाँ से मिल रहा है, एयर कहाँ से मिल रहा है, तो उस पाइप के थ्रू मिल रहा है जो उसके हेलमेट से लगा है। पाइप 50 मीटर का लेंथ का रहता है, और पाइप का दूसरा एंड कहाँ पर है, वो फ्रेश एयर बेस में है, जहाँ पर फ्रेश एयर आराम से अवेलेबल वहाँ है। और एक दूसरा पर्सन क्या करता है, वो हैंड ड्रिवन फैन को रोटेट करता है, उससे क्या होता है, हवा प्रेशर के साथ इस पाइप के थ्रू जो उसको पहन के अंदर गया उसको हवा मिलता है, ठीक है। तो Smoke Helmet क्या है, ये एक टफ पॉलीथीन का बना होता है, इसमें आई पीस होता है जो हम लोग फोटो में जस्ट देखे थे, वो आई पीस अल्युमिनियम फ्रेम में फिट होता है। और एक कन्वास स्ट्रैपिंग होता है जो शोल्डर में लगा होता है, उससे क्या करता है कि वो एयर प्रेशर जो उसको आ रहा है वो उसको एडजस्ट कर सकता है, अगर ज़्यादा आ रहा है तो उसको कम कर सकता है, ठीक है। तो एयर प्रेशर एडजस्टमेंट के लिए एक शोल्डर से अटैच रहता है। तो हेलमेट पूरा फेस, हेड, वियरर के फेस और हेड को पूरा कवर करता है। और इसमें जो पाइप लगा रहता है flexible hose, H O S E, hose means pipe, उसका साइज कितना होता है, तो वो 25 एम एम डाया का होता है और उसका 30 मीटर लेंथ है, ठीक है, कहीं कहीं 50 मीटर भी रहता है।
तो वियरर को फ्रेश एयर कहाँ से मिलता है? तो फ्रेश एयर उसको फ्रेश एयर बेस से मिल रहा है। फ्रेश एयर बेस क्या है कि affected part of the mine से नियरेस्ट पॉसिबल प्लेस जहाँ पर फ्रेश एयर इजीली अवेलेबल, उसको फ्रेश एयर बेस बोलते हैं। और वो बेलो को कौन ऑपरेट करता है? तो उसको कोई दूसरा पर्सन है। बेलो क्या है? हैंड ड्रिवन फैन है, ठीक है। अब उसी तरह से Hose mask होता है, उसका सेकंड में हम लोग फोटो देखे थे, उसमें भी क्या है कि एक मास्क लगा रहता है जो वियरर के फेस को कवर करता है और उससे भी एक पाइप लगा रहता है, उसको हम लोग होस बोलते हैं। उसका दूसरा एंड कहाँ रहता है? फ्रेश एयर बेस में रहता है। तो इसका क्या क्या पार्ट्स हैं? इसमें इनहेलेशन वाल्व रहता है, एक्सहेलेशन वाल्व रहता है, एयर फिल्टर रहता है। एयर फिल्टर क्यों? ताकि डस्ट का एंट्री ना हो। और एक करगेटेड ट्यूब, वही है मास्क ना, मास्क जो आदमी पहना है और उसको कनेक्ट करने वाला जो पाइप है उसको करगेटेड ट्यूब बोलते हैं, ठीक है। इसमें थोड़ा अंतर क्या है, गैस Smoke Helmet और Hose mask में अंतर क्या है? Smoke Helmet थोड़ा भारी रहता है स्ट्रक्चर, जैसे हम लोग देखे थे। Hose mask में क्या है, वो थोड़ा सा इजी स्ट्रक्चर है, उतना कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर नहीं है, लाइट वेट होता है। इस कारण क्या है, जो इसको पहना है उसका हेड का मूवमेंट, सर का मूवमेंट ईजिली हो जाता है, ठीक है। अब इसमें है कि हम लोग जो Hose mask या फिर Smoke Helmet पहने हैं तो उसके अंदर उसको पहन के हम लोग इरेस्पिरेबल एटमॉस्फेयर में गए हैं, चाहे तो इंस्पेक्शन करने गए हैं, विजिट करने गए हैं, सर्वे करने गए हैं या फिर कुछ काम करने गए हैं। तो एक क्वेश्चन अराइज होता है कि वहाँ का पॉइजनस एयर इसके अंदर आ सकता है कि नहीं आ सकता। तो आंसर है नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? तो इसलिए नहीं आ सकता कि अंदर वो जो पाइप के थ्रू बेलों को रोटेट करके जो हवा आ रहा है तो वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर में है। तो जब अंदर ज़्यादा प्रेशर है, बाहर कम प्रेशर है, तो बाहर कोई भी चीज़ हाई प्रेशर से लो प्रेशर जाता है। तो यहाँ पर हाई प्रेशर कहाँ है, कहाँ पर है? Smoke Helmet के अंदर है। तो वहाँ पर हवा ज़्यादा प्रेशर में है तो हवा वहाँ से क्या हो सकता है, बाहर जा सकता है, लेकिन बाहर का हवा अंदर नहीं आ सकता। इसलिए जो पर्सन काम कर रहा है वो सेफ है। तो इस एयर होस पाइप का मैक्सिमम लेंथ कितना रहता है? पचास मीटर रहता है। इससे ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते। इससे ज़्यादा एक्सटेंड करेंगे तो क्या होगा, जो अंदर वर्कर काम कर रहा है, जो उसको पहन के गया है, उसको एयर सफिशिएंट प्रेशर में नहीं मिलेगा। तो उस केस में उसका ब्रीथिंग डिफ़िकल्ट हो सकता है, प्लस बाहर का एयर अंदर लीक कर सकता है। तो इसलिए 50 मीटर से ज़्यादा हम लोग पाइप को एक्सटेंड नहीं करेंगे। ओके, और हाँ एक और है कि जहाँ से फ्रेश एयर सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, एक फ्लेम सेफ्टी लैंप रहेगा और एक कैनरी बर्ड रहेगा। फ्लेम सेफ्टी लैंप क्या बताएगा कि वहाँ पर सफिशियंट ऑक्सीजन है कि नहीं। अगर फ्लेम सेफ्टी लैंप बुझ जाता है मतलब वहाँ पर सफिशियंट ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन 17.5% से कम है। और कैनरी बर्ड सीओ डिटेक्शन के लिए यूज़ होता है, ठीक है।
तो यही है air pressure hose apparatus. इसमें दो चीज़ है, Smoke Helmet और Hose mask. वर्किंग कैसा है, बस एक हेलमेट टाइप स्ट्रक्चर है, उससे एक पाइप लगा रहता है, पाइप का दूसरा एंड, एक एंड हेलमेट से अटैच रहता है, दूसरा एंड फ्रेश एयर बेस पे रहता है। वहाँ पर कोई पर्सन एक फैन को रोटेट करता है, उसके थ्रू हवा प्रेशर पे पाइप के थ्रू वियरर को आता है। तो इसका बिल्कुल ही सिंपल वर्किंग है, ठीक है ना। इसमें कोई केमिकल यूज़ हो रहा है, ना ऑक्सीजन सिलेंडर यूज़ हो रहा है, इसमें कुछ भी यूज़ नहीं हो रहा है।